फटाफट से ज़रा एक बार आ, मुझे बता दीजिएगा ऑडियो वीडियो क्लियर है, so that we can begin with the session. Properly audible and visible. I hope अभी सब सही आ गया होगा। ग्रेट। अच्छा अच्छा अच्छा, they are not being delivered. ठीक है शालिनी जी, शालिनी जी आपका कंसर्न आज ख़त्म हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। वो मेरी साइड से उसको अलाउ करना होता है तो मैंने नहीं देखा होगा, बट अभी मैं कर देता हूँ। शालिनी जी का मैसेज आया होगा। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है शालिनी जी, आपका मैसेज मैंने देख लिया, मैं रिप्लाई कर दूंगा जी। अरे रुक जाओ, वन का बी, अरे नीलम जी रुक जाओ रुक जाओ, कहाँ जा रहे हैं अभी, किसी को नहीं देखना है अभी, ऐसे मैं छुपा लूंगा जैसे वो धमाल पिक्चर में नहीं करता है, वो दरवाजे के पीछे छुप जाता है, दरवाज़ा पीछे से खुल जाता है। ठीक है चलो, a very good evening to all of you. This is Devashish Pandey. Welcome you all to Testbook Super Coaching and a very good evening to all of you. तो आप sir, your that session worked for me to solve five hundred. Thank you Isha ji, Ishan ji जो भी हैं। सर माइक पास रखो। अच्छा ये माइक का एक और दिक्कत है, मैं माइक चेंज करवा रहा हूँ इस बार, मेरी सैलरी आ जाए एक तारीख को मैं माइक चेंज करवा लूंगा, ठीक है, पक्की बात। Sir your suggestion worked for me to solve five hundred, very good. Insha ji, Insha Praveen ji, बढ़िया, मेहनत करिए, निकलेगा एग्जाम, ठीक है, सबका निकलेगा। वाई वॉइस बहुत स्लो आ रही है, हाँ वो जैसे नेटवर्क मार्केटिंग वाले कहते हैं लेवल सबका निकलेगा, वैसे ही मैं कह रहा हूँ प्रीलिम सबका निकलेगा, बस डेली के पाँच सौ एम सी क्यू लगाओ and you will be through, hundred percent निकलेगा, लेवल सबका निकलेगा। चलो, अरे फिर वन का ए भी मैं देखा ही नहीं रहा हूँ अभी, ठीक है चलिए शुरू करते हैं। आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं आप सब लोग बढ़िया होंगे, अच्छे से तैयारी चल रही होगी और सब कुछ बढ़िया चल रहा होगा। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आइए मिल हम और आप मिलकर शुरू करते हैं आज का नवा सेशन। दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आपके लिए। एक तो सुन लो पहले, फिर भी मैं किसी का मान ही नहीं रहा हूं आंसर, फिर से पूछूंगा मैं। दो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। एक है कि आप लोगों की लगातार रिक्वेस्ट आ रही थी कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पार्ट टू लाया जाए। सो उसी श्रृंखला में मैंने पार्ट वन कराया था, जिसमें सेक्शन वन से लेकर सेवेंटी फाइव तक के सेक्शंस मैंने पूरी एक क्लास में दो घंटे की किए थे। संडे को यानी कि परसों मैं प्लान कर रहा हूं कॉन्ट्रैक्ट पार्ट टू, जिसमें हम indemnity, guarantee, agency, bailment, pledge को पढ़ेंगे। सो ये आपके लिए नेक्स्ट सेशन है जो संडे को है। और अगर आप लोग को एक और चीज़ चाहिए होगी तो उसके लिए भी मैंने प्लान किया है, एक सी पी सी का लेक्चर मैंने प्लान किया है जिसमें आपको पूरे सी पी सी का ओवरव्यू मिल जाएगा, साथ में ही जितने भी इंपॉर्टेंट रूल्स और सेक्शंस हैं वो सारे बता दिए जाएंगे कि कम से कम आप इतना पढ़ लोगे तो चीज़ें आसान हो जाएंगी। ये एक सेशन है जो नेक्स्ट वीक में प्लान किया जाएगा। तो ये दो सेशंस मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ, तो स्टे ट्यून्ड विद that, और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। संडे को कॉन्ट्रैक्ट है, इवेंट बन चुका है, लाइक कर देना, संडे को आ जाना, बढ़िया से कॉन्ट्रैक्ट के सारी चीज़ें समझेंगे।
ठीक है, चलो ठीक है, let's start. चलिए, पहला question on your computer laptop screen. On account of misjoinder और non joinder of parties under order one rule nine C P C, the suit is liable to the suit is liable to be dismissed और not liable to be dismissed. बताइए। ओके, कॉन्ट्रैक्ट टू। हाँ, आप लोग बार बार कह रहे थे ना कि कॉन्ट्रैक्ट टू ले आइए सर, तो कॉन्ट्रैक्ट टू लेके आएंगे। चलिए, उसके बाद बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, कल क्लास नहीं होगी रात वाली, सारे केस लॉ सब कुछ छांट के लेके आऊंगा, बिल्कुल सही तरीके से आपको बता दूंगा एक बार में। ठीक है, correct, can not be dismissed. देखो, this has to read with section ninety nine, section ninety nine के साथ इसको पढ़ा जाता है। देखो, जनरल रूल ये कहता है, जनरल रूल ये कहता है, आप इसको समझिएगा, जब आप ऑर्डर वन रूल नाइन देखते हो तो जनरल रूल ये कहता है no suit shall be defeated by reason of misjoinder of non joinder of the parties. Proviso एक लगा हुआ है जो कहता है ये नेसेसरी पार्टी पे अप्लाई नहीं होगा, प्रॉपर पार्टी पे अप्लाई होगा। इसके साथ में सेक्शन नाइंटी नाइन भी आपको पढ़ना होता है। अगर आप देखोगे तो नाइंटी नाइन भी ऐसी कुछ भाषा लिखता है that no decree will be reserved reversed और modified for error और irregularities not affecting the merits of the case may merits or jurisdiction. No decree shall be reversed or substantially varied, nor shall any case be remanded in appeal on account of any misjoinder or non-joinder of parties or cause of action, any error. और इसमें भी प्रोवाइजो लगा हुआ है, provided that nothing in this section shall apply to non-joinder of necessary party. तो जब भी ऑर्डर वन रूल नाइन पढ़ते हो तो साथ में सेक्शन नंबर नाइंटी नाइन पढ़ना जरूरी होता है, ये दोनों एक साथ चलते हैं। तो सेक्शन नाइंटी नाइन, ठीक है। चलिए next question, a necessary party is one who. दो तरह की पार्टी होती है, नेसेसरी पार्टी और प्रॉपर पार्टी। आपको पता है नेसेसरी पार्टी के बिना कोई भी इफेक्टिव ऑर्डर नहीं दिया जा सकता, और अगर कॉम्प्रिहेंसिव ऑर्डर देना है तो आपको प्रॉपर पार्टी की जरूरत होती है। जैसे आ, इसका बेस्ट एग्जांपल कौन सा होता है कि लैंडलॉर्ड ने टेनेंट के एविक्शन के लिए सूट डाला, तो टेनेंट जो है वो नेसेसरी पार्टी है, लेकिन अगर टेनेंट ने उसको सब लेट कर रखा था और वहां पे सब टीनेंसी थी, तो जो सब टेनेंट होगा वो आपका प्रॉपर पार्टी हो जाएगा। ठीक है, no no effective order can be made. ठीक है, no effective order can be made. इसमें एक कस्तूरी कस्तूरी वर्सेस ईएम पेरुमल बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, कस्तूरी वर्सेस ईएम पेरुमल। बार बार देखो यार, मुझे नाम थोड़े से कंफ्यूजिंग रहता हूँ, मैं चाहता हूँ यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन सही लूँ, ठीक है, क्योंकि हम लोग जब याद करते हैं तो कस्तूरी वर्सेस परिमल ही याद रखते हैं, सही बताएं तो, लेकिन यहाँ पे पूरा लिखा होता है तो अपने को ध्यान से वो पढ़ना होता है ताकि आप लोग उस तरीके से याद ना करो जिस तरीके से हम लोग ने याद किया। तो इसलिए E M Perumal, ठीक है। तो कस्तूरी वर्सेस, और मैं तो पेपर में लिख के आता in the landmark case of Kasturi, तो मेरा तो छोड़ दो, बट इसको ऐसे करते हैं। तो two test have been provided for the determination of question whether a particular party is a necessary party. There must be a right to some relief against such party. सबसे महत्वपूर्ण नेसेसरी पार्टी वो होगा जिसके अगेंस्ट कोई राइट टू रिलीफ मांगा गया है। In respect of the matter involved in the proceedings in question, it should not be possible to pass an effective degree in decree in absence of such party. ठीक है। Which one of the following is not a ground for the court to order separate trial under Order two Rule six? Order two Rule six, joinder of cause of action. Joinder of cause of action. Joinder of cause of action किस रूल में दिया हुआ है? ऑर्डर टू के किस रूल में joinder of cause of action दिया हुआ है कि कोई भी एक प्लेंटिफ एक डिफेंडेंट के against multiple cause of action या मल्टीपल डिफेंडेंट्स के against multiple cause of actions को एक साथ क्लब करने की बात कर सकते हैं। ये कहां दिया है यार? माइक तो पास में है ही है, अभी भी दिक्कत आ रही है क्या यार? अभी भी दिक्कत आ रही है क्या? माइक बहुत पास है मेरे, अब इसके बाद मैं इसको खा जाऊंगा। हाँ ठीक है, तो कई लोग इसमें सी दे रहे हैं आंसर। बेटा सी नहीं होगा, क्या पूछ रहा है, क्या बात कर रहे हो यार आप लोग? फिर से पढ़ो क्वेश्चन, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो क्वेश्चन। सी कैसे होगा? फिर से पढ़ो क्वेश्चन। अरे सी नहीं है यार, पूछ रहा है which of the following is not a ground. सिर्फ नवजोत जी सही दे रही हैं, सोनाली जी सही दे रही हैं। How are you saying C यार? The correct answer is D. पूछ रहा है which of the following is not a ground for the court to order separate trial. Not a ground पूछ रहा है। सब लोग सी बोल रहे हो। नहीं बेटा, अगर आप ऑर्डर इसको पढ़ते हो तो क्या कहता है, where it appears to the court that the joinder of cause of action in one suit may embarrass or delay the trial or otherwise inconvenient. ये तीनों चीजें हैं, एम्बैरेस करता है, डिले करता है या अदरवाइज इनकन्वीनियंट, ये तीनों चीजें आएंगी। तो नॉट पूछ रहा है ना, नॉट पूछ रहा है ना, डिले, एम्बैरेसमेंट, इनकन्वीनियंस, डी होगा यार। पता नहीं क्या गलती कर रहे हो। और वो order order two rule three है, joinder of cause of action. चलो next, under order six rule seventeen the court can allow or alter or amend the proceedings in order to decide the real controversy, real controversy between the parties, real controversy between the parties. बताइए नहीं, it is for either party, either party, plaintiff नहीं होगा सिर्फ, it is for either party, either party, correct correct correct. Order six rule seventeen, the court में एट एनी स्टेज, बार बार पूछा जाता है at what stage, at any stage of the proceeding allow either party, either party to alter or amend his pleading in such manner and on such term as may be just, and all such amendment shall be made necessary for the purpose of determining the real question in controversy between the parties. ये भी इंपॉर्टेंट है, इस पे कीवर्ड है। Provided that no application for shall be allowed after the trial has commenced unless the court. देखो जनरल रूल है कि एनी स्टेज, जनरल रूल है एनी स्टेज। जैसे वहां पे ऑर्डर वन रूल नाइन में जनरल रूल क्या था कि मिस जॉइंडर या नॉन जॉइंडर ऑफ पार्टीज पे सूट डिसमिस होगा, लेकिन प्रोवाइजो क्या था, this does not applies to proper party. उसी तरीके से जनरल रूल क्या है, the court can amend the pleadings at any stage, but proviso क्या कहता है, no application for amendment shall be allowed after the trial has commenced unless the court comes to the conclusion that in spite of due diligence, ध्यान देने के बाद भी the party could not have raised the matter before the commencement of the trial. ये चीज प्रूव होना जरूरी है। Next, on rejection of plaint under order seven rule eleven, presentation of a fresh fresh plaint in respect of the same cause of action is, बताइए आराम से देख के बताइए। गौरव जी का सबसे पहले आंसर आ गया है ए, दीक्षा जी का बी, अनन्या जी का बी, आदित्य जी का सी, एस वाई जी का बी, फाइव का B. Very good very good. बेटा क्या हो गया गौरव जी, आप बस पहला पढ़ के आपने आंसर दे दिया जल्दी में। नहीं, ये ऑन it own force नहीं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बहुत सारे लोग ए आंसर दे रहे हैं। A is not the correct answer, A is not the correct answer, the correct answer is B. Rule thirteen, order seven rule thirteen, एक बार रूल थर्टीन पढ़ो जाके, वो कहता है ऑन इट्स ओन फोर्स। अगर कोर्ट मना करता है तब की बात अलग है, प्रिक्लूड किया जाता है, but on its own force it does not bars you from filing a fresh suit. क्या कहता है, that rejection of plaint on any of the grounds mentioned in rule eleven shall not on its own force preclude the plaintiff from presenting a fresh plaint in respect of the same cause of action, does not on the same cause of action. ठीक है, सब गलत बता रहे हैं बेटा, थर्टीन है, ट्वेल्व नहीं है, रूल थर्टीन है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, मेरे हिसाब से भी थर्टीन ही है। ठीक है, थर्टीन है बेटा, ट्वेल्व प्रोसीजर दिया है वो, procedure on rejecting a plaint. ठीक है, रीजंस दिए जाएंगे। चलो बताइए भाई। हम्म एडमिट कार्ड आज आने थे, नहीं आए क्या? तो कल आ जाएंगे, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसमें उसमें लिखा हुआ था कि आज आएंगे, नहीं आए होंगे तो कल आ जाएंगे, that's not a very big problem.
बताइए, कई सारे लोग ए बी सी दिए। कमीशंस, ऑर्डर छब्बीस रूल उन्नीस में कमीशन इशू करने की पावर किसके पास है? The correct answer is the high court. High court commission issue करता है ऑर्डर छब्बीस रूल उन्नीस में। Cases in which the high court may issue commissions to examine witnesses. चलो याद रखना। In which of the case it was held that executing court has no jurisdiction to decide whether the court which passed the decree had territorial jurisdiction? बताइए, आज अच्छे सवाल लेके आया हूं आप लोगों के लिए, बिल्कुल भी आप कह नहीं सकते। कल थोड़े हल्के थे, मेरी तबीयत भी हल्की थी तो हल्के सवाल लेके आया था। आज एक से एक बढ़िया तराशे हुए सवाल लेके आया हूं आपके लिए। In which case it was held that the executing court has no jurisdiction to decide whether the court which passed the decree had territorial jurisdiction. Hmm. Many of you are making it correct, but बहुत सारे लोग गलत भी दे रहे हैं। लग्जरी मेड अफोर्डेबल, ये सही नाम है आपका, luxury made affordable. The correct answer is B, Snehlata versus Pushpalata. Snehlata Goyal versus Pushpalata. इस केस में याद कर लेना प्लीज, आ जाए तो सीधा सीधा मार देना, इसमें ही यही समझाया गया था। Whether the court which passed the decree had a territorial jurisdiction, want of does not travel to the root of or to the inherent lack of jurisdiction of civil court to entertain the suit. चलो चलो ये बताओ, देखें कौन बताएगा। चॉकलेट क्वेश्चन नहीं, चॉकलेट क्वेश्चन तो नहीं है वैसे, ये तो पता होगा। Which rule of order twenty one, एक हिंट दे दूं, अट्ठानवे और हंड्रेड के कंटेक्स्ट में बात करता है कि इन दोनों में दिए गए जो ऑर्डर हैं, सेक्शन अट्ठानवे और सेक्शन सॉरी रूल अट्ठानवे और रूल हंड्रेड में दिए गए जो ऑर्डर्स हैं वो डिक्री की तरह से अपीलेबल होंगे। ये बात ऑर्डर इक्कीस का कौन सा रूल कहता है? अब अट्ठानवे तो हट ही गया और हंड्रेड की बात हो रहा है तो हंड्रेड के बाद होगा। एक सौ छह है नहीं, ये आप पढ़ ही चुके हो। एक सौ छह अपन एक्स पार्टी वाला पढ़ा था ना, लास्ट रूल इक्कीस का, वो है नहीं, ठीक है। तो क्या आंसर होगा? one oh three, C one oh three. Where an application has been adjudicated upon rule ninety-eight or rule hundred, the other made thereupon shall have the same force and be subjected to same conditions as to appeal or otherwise as if it were a decree. Important है, इसको पढ़ लेना, अगर पूछ लिया गया तो मेजोरिटी स्टूडेंट्स नहीं कर पाएंगे, आप कर लोगे, ठीक है। बताइए, a failure to perform at the agreed time when the time is of the essence of the contract renders the contract.
Very good Gurvinder ji, सही है यार, सही है, बच अच्छा करके आ रहे हो तुम लोग, कोई दिक्कत की बात नहीं है। करेक्ट है। Voidable at the option of the opposite party, voidable at the option of the opposite party, section fifty five. Good है जी, गुड है। A person who is interested in the payment of money which another is bound to pay and who thereof pays it. बताइए, सेक्शन नंबर बता दिया करो, जब तक पूछेंगे नहीं तब तक नहीं बताओगे। हाँ, section number, section number, very good, sixty nine. मान लीजिए मैं टेनेंट हूँ, मुझे कोई पैसा है जो लैंडलॉर्ड को पे करना था लेकिन नहीं पे किया जाएगा तो इलेक्ट्रिसिटी बंद हो जाएगी, लैंड रेवेन्यू दिया नहीं जा रहा, नहीं तो एसेट सील हो जाएगी, मेरा अब नुकसान है, मैंने पैसा पे कर दिया तो मुझे रीइंबर्समेंट मिलेगा। Section sixty nine quasi contracts, ठीक है। The fact of Griffith versus Bymare would attract section twenty and the facts of Krell versus Henry attract Krell versus Henry, वो वाला है ना, ठीक है, क्रेल वर्सेस हेनरी, वो प्रोसेशन किंग्स कोरोनेशन देखने के लिए जगह लिया था, वो कैंसिल हो गया था। बताइए, the rule enunciated by section sixty five of Indian Contract Act is applicable to agreements which are discovered void by mistake, failure of consideration, impossibility or all the above. Correct, correct. The correct answer is all the above. sixty-five. Only when an agreement at a subsequent stage discovered to be void or when a contract becomes void later on. It never applies on contract or agreement. Agreement void ab initio. ठीक है, contract कभी void ab initio नहीं होता है. It's only an agreement which is void ab initio. ठीक है, contract becomes void. Contract becomes void. Which one of the following is not a theory of frustration of contract? Good, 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 very good. शानदार, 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 बढ़िया।
Not the theory of frustration. देखो ये सब पता है क्या है, थ्योरी है, radical change, just and reasonable solution, implied terms. देखो पता है क्या होता था ना, फ्रस्ट्रेशन को जस्टिफाई करना था। चलो फ्रस्ट्रेशन की कहानी कभी समझाएंगे तब बता देंगे, ठीक है। चलो गुड, बताओ, पढ़ो जरा इसको, ध्यान से पढ़ना, ध्यान से पढ़ना, पूरा पढ़ना, ठीक है, फिर आंसर करना, जल्दी नहीं, बिल्कुल जल्दी नहीं। Froster and Sons Limited versus Suggest. The work manager of the company was instructed for a secret process of making glass. He also agreed. बताइए, एडमिट कार्ड आ गया है, एडमिट कार्ड आ गया, चलो बढ़िया, एडमिट कार्ड आ गए हैं, वेरी गुड। आ जाओ देख लिया जाए admit card, reasonable and binding. Admit card आ गए हैं, देखो लिंक भेज दिया, अभी परेशान नहीं होगा कोई, ठीक है ना। The agreement is reasonable and binding, कोई परेशान नहीं होगा। टेलीग्राम पे लिंक डाल दिया है, लौट के जाके टेलीग्राम से देख लेना, ठीक है। कोई बिल्कुल परेशान अभी से बिल्कुल सब भड़बड़ाओ मत, तो सब भाग जाओ देखने कि सर देखेंगे देखेंगे पहले कहाँ आया है, वो कोई फायदा खास फर्क नहीं पड़ेगा, जहाँ आया होगा आया होगा, ठीक है। तो अभी डाला ना मैंने, अरे कहाँ चला गया, मैंने डाल दिया था शायद, चलो मैंने ग्रुप पे डाल दिया है, मतलब मेरे टीम ने डाल दिया है, ठीक है, तो इस पे देख लेना, टीम ने डाल दिया है। चंडीगढ़, चंडीगढ़ आया और कहाँ, चलो अब बस ठीक है, अब बाकी लोग बाद में देख लेना। यार अभी तो देखा था मैंने, किसी ने डाला था मेरे ही ग्रुप में, बट चलो, the agreement is reasonable and binding, ठीक है। अगला बताओ, चलो बस आ जाओ आगे, एडमिट कार्ड लिंक मिल जाएगा, आराम से हो जाएगा। हाँ बड़बड़ाना नहीं है किसी को। <laughs> चलो ये केस हो गया। नेक्स्ट लो बताओ भाई, देखें जरा, इसमें कुछ भी नहीं लिखा है मैंने। अब देखें, नॉन एस्ट फैक्टम। हाँ मैं यू पी से हूँ, कानपुर से हूँ, उत्तर प्रदेश।
U P east, बातचीत से लगता है ना। Very good Neelam ji, Bhumika ji, very good very good. Non est factum मैं समझाता हूं आपको। बेसिकली जब कोई भी व्यक्ति नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से मिस्टेकन होता है और उसको पता नहीं होता है, हाँ, इसलिए उसको पता नहीं होता है कि उसने किस डॉक्यूमेंट को साइन किया, and he presumes it to be something else and it turns out to be something else. ठीक है, हाँ, मैं उत्तर प्रदेश के एक बहुत ही प्यारी शहर से हूँ जो है कानपुर। ठीक है, तो हमारी तो डायलेक्ट ही अलग होती है, भड़बड़ाना तो एक शब्द है, कभी हमारे साथ चाय की टपरी पे बैठेंगे तो आपको पता चलेगा हमारा डायलेक्ट ही अलग है। कानपुर एक बहुत ही प्यारा शहर है। हमारे यहाँ बोलते हैं कि सब इंसान खाली है, किसी को कोई चिंता नहीं है, सब खुश है, कोई टेंशन नहीं है। और आप कानपुर की एक विशेषता यह है कि कानपुर के किसी भी आदमी से आप किसी भी चीज़ के बारे में पूछें उसकी एक राय होगी, वो भले ना समझ पाए मॉनेटरी पॉलिसी, इंटरनेशनल रिलेशंस, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कानपुर का कोई भी इंसान आपको जवाब ना दे। आप उसे कोई भी सवाल पूछ लीजिए, मेडिकल का पूछ लीजिए, लॉ का पूछ लीजिए, कुछ भी पूछ लीजिए, वो सब आपको जवाब देंगे। ये हमारे कानपुर की एक विशेषता है। चलो ठीक है, तो the defence of non est factum enables a person who has signed a contract to say that it is not his document because he signed it under some mistake. The defense was initially available to illiterate or blind people, but subsequently ex extended to others. So this is this is the nature of the contract. आपको नहीं पता था, इस चीज पे इस चीज पे ये बेस्ड होती है मैक्सिमम। ठीक है, चलो बहुत इधर उधर की बातें कर ली आज तुम लोगों ने। ये मैंने कल कराया था, मैं रिवाइज करवाने के लिए लेके आया हूं। आज अगर किसी ने गलत बताया तो समझ लेना। Public policy not capable of being giving a precise definition, and it is not for the executive to fill the gray areas as the said power rests with the judiciary. बताइए, मैं एक बार करवा चुका हूं ये, आज अगर गलत किया किसी ने भी, हाँ, very good very good very good, इसीलिए मैं दोबारा लेके आया क्योंकि आपके मन में चिमनलाल मोदी बसे होंगे, ऐसा नहीं है। State of Rajasthan versus Basant Nahata. ठीक है, चलिए बताइए, as per section two of Specific Relief Act, every duty enforceable by law is called. Every duty enforceable by law is called duty, legal duty, obligation, none of the above. नहीं मोनिका जी बच्चा, it's obligation, it's obligation, it's obligation. ठीक है, obligation includes every duty enforceable by law. तो आपसे उल्टा भी पूछा जा सकता है, ऑब्लिगेशन लिख के आएगा, ऑब्लिगेशन का मतलब क्या होता है, तो legal duty enforceable by law.
According to section seventy-three and seventy-four of I P C, a convict can be kept in solitary confinement for any person. Which of the following is incorrect? बताइए। देखते हैं कितने लोग इसको जल्दी में गलत करते हैं। जो सबसे पहले आंसर देगा वो जरूर इसको गलत करेगा। आराम से पढ़ के आंसर देना। गुड, लग्जरी मेड अफोर्डेबल ने सही दिया है। बेटा रानी जी इनकरेक्ट पूछ रहा है, एक बार देखिए तो सही, फिर से एक बार देखिए। कई सारे लोग ये बोल रहे हैं। नीलम जी बेटा एक बार देखो ना। गौरव फिर से पढ़ो। कोमल जी बच्चा एक बार फिर से पढ़ो ना, क्वेश्चन क्या कह रहा है, लग क्या रहा है, बहुत बेसिक चीज पूछ रहा है, लगना क्या है इसमें। अनन्या जी कही सब कभी भी तीन महीने से ज्यादा नहीं हो सकती। सही बात है, सही बात है। So the correct answer here is B. ठीक है, क्यों? क्योंकि ये पूछ रहा है which of the following is incorrect for a period not exceeding three months. Three months in a whole से ज्यादा हो ही नहीं सकता, कितने भी साल की सजा है। For a period not exceeding three months if the term of imprisonment exceeds one year. तीन साल से ज्यादा वैसे भी नहीं हो सकती। Solitary confinement in no case shall exceed fourteen days at a time. चौदह दिन एक साथ से ज्यादा नहीं हो सकता। ठीक है, not exceeding six months, not exceeding six months तो आपका कितना है, वन मंथ। ठीक है, in case of imprisonment exceeding six months, in case of six months but not exceeding one year तो कितना है, दो मंथ्स। और in case exceeding one year, one year से ज्यादा है तो तीन महीने। ये सिंपल सा लॉजिक है, इसमें कुछ है ही नहीं। Shall not exceed the maximum period provided under this section is three months, ये इन्होंने दिया है, और फोर्टीन डेज लगातार से ज्यादा नहीं हो सकता, ये बात तो दी हुई है। सिक्स मंथ्स का क्या कंसेप्ट है बेटा, यही है ना, यही मैंने लिख दिया ना तीनों। छह महीने से कम है तो एक महीने, छह से एक साल तो दो महीने, दो एक साल से ज्यादा तो फिर तीन महीने। Directive principles of state policy are not enforceable by the court. आज ज्यादा क्वेश्चन है, फटाफट से करो यार, है ना, तेजी से जरा हाथ चलाओ। D P S P are not enforceable by any court. D P S P of state policy are fundamental in governance of the country. A is correct, ठीक है, ए is correct. चलो जो मुझे इसका आर्टिकल नंबर बताएगा, जो मुझे इसका आर्टिकल नंबर बताएगा उसको उसको बेटा वो शुभांशु जी सम तो अप्रोप्रिएट आंसर देना होता है, एनफोर्सेबल नहीं होता है। कोर्ट बोलता है कि स्टेट की ड्यूटी है कि इसको एनफोर्स कराओ, उससे रिलेटेड लेजिस्लेशंस बनाए जाते हैं। That is that is there. जो मुझे, मैं ये कहने जा रहा था कि जो भी मुझे इसका आर्टिकल, वरुण जी ने पहले ही बता दिया, वरना मैं कुछ गिव अवे देता आज। ठीक है, चलो चलो थर्टी नाइन डे, ठीक है। नहीं नहीं वो सही बात है आपकी, अभी हम बताते हैं। चलो, when the imprisonment ends, when the imprisonment end, seventy, ले गलत बताया, सेवेंटी फोर नहीं सेवेंटी थ्री बेटा, सेवेंटी फोर बोले थे कि सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर बोले थे, नहीं seventy three. The period of limitation for a suit for compensation of false imprisonment in one year, the period of limitation starts from the date when imprisonment end. अब क्या लग्जरी जी, अब तो मैंने दिखा ही दिया। Under the Limitation Act, the period of limitation for filing an application for an order to set aside an abatement is, बताइए इसका कोई बता सकता है क्या आर्टिकल नंबर? हाँ, very good very good very good very good very good, सभी लोग सही दे रहे हैं। सिक्सटी डेज, सिक्सटी डेज। अब गुरविंदर जी लेट हो गया, चॉकलेट निकल गया हाथ से। चलो एक सौ इक्कीस, आर्टिकल एक सौ इक्कीस, ये कुछ आर्टिकल्स आप याद रखिएगा, ये आप पूछे जाते हैं, ठीक है ना। अबेटमेंट सिक्सटी डेज C P C एक सौ इक्कीस याद रखना। कम से कम जितने आर्टिकल्स मैं बता रहा हूं लिमिटेशन एक्ट की क्लास में उतने तो आप याद ही रख सकते हो, नहीं अधिक तो कुछ कम से कम। A sues B for negligence in providing him with a carriage for hire not reasonably fit for the use, whereby A was injured. The fact that B was habitually negligent about the carriage he let to hire is। थोड़ा सा बैठ जाता हूं मैं, थक गया हूं, तीन क्लासेस हो जाती हैं आजकल। हाँ जी, रेलेवेंट है, रेलेवेंट है, रेलेवेंट है, रेलेवेंट है, रेलेवेंट है, रेलेवेंट है। Section fourteen Indian Evidence Act.
ये कर चुके हैं यार, रेलेवेंट फैक्ट। लो भाई लो, ये बताओ, देखिए हमारे कितने होनहार बालक हैं। An offender can plead guilty and pay fine with the help of postal department under which provision of C R P C? Postal department. और कोई नहीं? दीक्षा जी रेलेवेंट होगा फोर्टीन में, इलस्ट्रेशन है उसका। ए बी सी सभी आ गए, डी नहीं आया। The correct answer is two fifty three clause one. Two fifty three states that where a summon has been issued under two zero six. अच्छा तुम लोग टू ज़ीरो सिक्स क्यों बोल रहे थे? अच्छा अरे टू ज़ीरो सिक्स के थ्रू आता है, लेकिन पोस्टल डिपार्टमेंट की बात कर रहा है ना, क्या कह रहा है, पूछ रहा है an offender can plead guilty under which provision, postal department के थ्रू किस प्रोविजन की मदद से भिजवा सकता है। That is two fifty three, that is two fifty three. In which case it was held that the magistrate has the power to order further investigation into an offence under एक सौ छप्पन तीन of the C R P C post cognizance until the commencement of the trial. Option से कंफ्यूज हो गए सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखो ये जो है, पता नहीं आप लड़का हैं या लड़की हैं, लग्जरी मेड अफोर्डेबल, बहुत ही अच्छे जवाब आप दे रहे हो और बहुत जल्दी दे रहे हो, लेकिन पेपर में इतनी जल्दीबाजी नहीं करनी है। भले आपको सही आंसर पता हो, आपका आंसर अभी भी सही है, मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन अपने को सही आंसर होने के बाद भी धीरे से देख के करना है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं जिसमें जल्दीबाजी में गलती हो जाए, और अगर हमें कोई भी कंसेप्ट आता है तो हमें जल्दीबाजी नहीं करनी है, हमारे पास समय है। Vinu Bhai Haribhai Mallya versus state of Gujarat, ठीक है, इसमें जितनी सारी चीज़ें हुई हैं मैंने लिख दी हैं, इसको एक बार पकड़ लीजिएगा, मतलब पढ़ पढ़ लीजिएगा, ठीक है, पकड़ लीजिएगा मतलब बात पकड़ लेना जो लिखी हुई है, ठीक है। Generally generally an introduction of a new partner in the partnership firm would require the consent of consent of एक सवाल किसी ने पूछा था कि सर एक्यूरेसी कैसे मेंटेन की जाए। देखो बेटा, अल्टीमेटली एक्यूरेसी मेंटेन करने का भी सिर्फ एक ही समाधान है, रिवीजन रिवीजन रिवीजन। और एक्यूरेसी बेहतर करने के लिए ये बात ही ध्यान रखो कि चार एमसीक्यू की किताबें नहीं लगानी है, एक किताब चार बार लगानी है। अगर आपने जो चीज़ें लगाई हैं उनको अगर आप रिवाइज करते हो, उनको आप बार बार देखते हो, तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है और एक्यूरेसी भी बढ़ती है। जब आपको ज़्यादा एक्यूरेसी रिसीव अचीव करनी होती है तो आपको रिसोर्सेज लिमिट करने होते हैं, और उन रिसोर्सेज को जितना ज़्यादा बार आप रिवाइज करोगे उतनी ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी जाएगी। क्योंकि एक अभी पेपर के टाइम पे पंद्रह दिन पहले या एक महीना पहले बहुत सारी चीज़ें याद रख पाना मुश्किल है। तो अब आने वाले जो पंद्रह दिन है उसमें आपसे यही एक्सपेक्टेड है कि आप कुछ भी नया ना पढ़ें और जितना भी आपने पढ़ा है उसको संगठित करके बार बार रिवाइज करें, ताकि उससे कोई भी सवाल आता है तो आपका गलत ना हो। मेजॉरिटी ऑफ the मतलब सारी एमसीक्यू बुक्स को अगर आप देखोगे तो eighty to ninety percent of the questions are same in all the books. तो ऐसा कुछ नहीं है किसी ने यूनिवर्सल से लगाया, किसी ने सिंगल से लगाया, किसी का एज है, वही सवाल है, यही सब सवाल सब जगह दिए हुए हैं। ऐसा कोई बहुत कैरिज्मेटिक सवाल बहुत अलग नहीं है। और ऐसा भी हो सकता है कि कोई अलग सवाल हो, आप पहली बार करो, पहली बार में ही सही हो जाए। तो इधर उधर मत भटको, रिविजन करो, रिविजन से ही एक्यूरेसी बनेगी। और एक तरीका है एमसीक्यू करने का जो मैंने शायद आपको पहले भी बताया था, दो मिनट ले रहा हूं इस पे, फिर उसके बाद मैं आपसे कंटिन्यू करता हूं इसके आगे। जैसे आइडियल सिचुएशन ये होती है कि आपने कोई भी टेस्ट पेपर लिया, कोई भी एमसीक्यू प्रैक्टिस ली, उसके बाद आपने क्या किया, पहले तो साथ साथ आंसर्स मत देखो, ठीक है, सॉल्व कर लो, सौ क्वेश्चन सॉल्व कर लो, उसके बाद फिर चेक करो और चेक करके आइडेंटिफाई करो कि आपके क्वेश्चंस कौन से गलत हुए हैं। जो गलत हुए हैं उस कंसेप्ट को जाके रिविजिट करो या शॉर्ट में अपने नोट्स में लिख लो। क्योंकि एमसीक्यू में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब इस तरह की बुक्स आप लगाते हो जिसमें सारे कंसेप्ट वाइज चीजें दी हुई हैं, लाइन से दी हुई हैं, तो प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये आ रही है कि भाई वो रेस जुडिकाटा के पंद्रह सवाल एक साथ हैं, आपको भी पता है रेस जुडिकाटा आंसर है, और जो क्वेश्चन सरल है वो आप करते जा रहे हो, जो कठिन है उन पर आप ज्यादा ध्यान नहीं दे रहे हो। अब हो क्या रहा है, आपने दस क्वेश्चन लगाए, दस में से सात सरल थे, वो आपसे सही हो गए, दो जो कठिन थे आपने सोचा अरे यार दस में से सात तो सही हुए ही हैं, दो छोड़ देते हैं। तो सबकॉन्शियसली क्या होता है कि वो जो महत्वपूर्ण सवाल हैं उन पे ध्यान नहीं जा पाता है और अंदर से एक सेटिस्फैक्शन आता है कि मैंने सौ सवाल लगाए, मुश्किल से दस पंद्रह ही गलत होंगे। अरे वही दस पंद्रह ही इंपॉर्टेंट थे, वही पूछे जाएंगे, बार बार नहीं पूछा जाएगा रेस जुडिकाटा कहाँ दिया, रेस सबजुडिस कहाँ दिया, ये नहीं पूछा जाएगा, उसके एक्सप्लेनेशन कितनी बार पूछेंगे। तो कोशिश करो कि जो सरल चीजें हैं उनको थोड़ा साइड रखो, जो भी नया मिल रहा है उसको याद करो, उसको रिवाइज करो और कोशिश करो कि वो आगे तुम्हारा गलत ना हो। क्योंकि ये किताबें जितनी हैं, ये पूरा सिस्टम ही जो है ना, वो मुझे आ, क्या नाम है, एक बार मैं अभी चेक कर लूंगा भूमिका जी कैरेज वाला, ठीक है, मुझे लगता है फोर्टीन का इलस्ट्रेशन था उसमें, एक बार मैं चेक कर लूंगा अभी। तो मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों कि इन चीजों को समझो। किताबों में क्या हो गया ना, बड़ी प्रॉब्लम हो गई है। एक तो जो ये जो कंसेप्ट वाइज किताबें आती हैं कि सेक्शन वन से लेकर पचास तक के या सौ तक सब एक साथ क्वेश्चंस लगे, ये उस समय के लिए हैं जब आप फाउंडेशन बैच में अपनी तैयारी कर रहे होते हो। At that point of time you require that book for your practice. जब आप पेपर देने जाते हो तब ये मिक्स्ड क्वेश्चंस जो होते हैं वही आपका पूरा दिमाग निकालेंगे और उसमें आइडेंटिफाई करना कि कौन सा कंसेप्ट हमारा गलत हो रहा है और उसको जाके रिविजिट करना, ठीक है, that is very important. ठीक है, ठीक है, मैं अभी देख लूंगा, एक बार मैं देख लूंगा, अभी देख लेता हूं, बताइए। चलो ऑल the partners, ठीक है, ऑल the partner अभी लास्ट में देख लेते हैं, थोड़े से और कर लेते हैं, बताइए, जस्ट चेक। अच्छा चलो अभी मैं चेक कर लेता हूँ, हो सकता है एक आध चीज ऊपर नीचे हो सकता है थोड़ा बहुत, मैं देख लेता हूँ। बताइए, Supreme Court Hindu marriage can be dissolved through a customary divorce, बताइए बेटा, एक मिनट रुक जाओ मैं देख लेता हूँ ना, कोई दिक्कत नहीं है ना इतनी, क्या दिक्कत होगी उसमें, बताइए। इसमें है आपका कौन सा है, संजना कुमारी है शायद, देख लेते हैं क्या है। हाँ, संजना कुमारी, संजना कुमारी वर्सेस विजय कुमार। अब इस केस को याद रख लेना है, ये कहता है कि कस्टमरी डिवोर्स डीड अगर एग्जिस्टेंस में है तो आपका divorce, in the case of Sanjana Kumari versus Vijay Kumar the Supreme Court ruled that, दो मिनट रुक जाओ यार, अभी आ जाएंगे उस पर, थोड़ा सा एक बार देख लो। In the case of Sanjana Kumari versus Vijay Kumar the Supreme Court ruled that the Hindu marriage can be dissolved through a customary divorce deed if the existence of such a customary right is established. ठीक है, बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, Buddhadev Karmakar, state of West Bengal, बहुत इंपॉर्टेंट केस है।
Exactly, this is for sex workers. Sex workers का प्रॉपर आइडेंटिटी कार्ड और उनको उनका क्या नाम है, किसी भी तरीके का एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो वर्क प्लेस पे, अगर वो कहीं और भी काम कर रहे हैं और बाकी सारी चीज़ें, और उनको मेन स्ट्रीम सोसाइटी में ऐड किया जाए, इससे रिलेटेड पूरी चीज़ें इसमें दी गई थी। ठीक है, रेड वेड पड़ती है तो बाकी सारे उनके बच्चों के लिए जो स्कूलिंग वगैरह है उसमें कोई भी पक्षपात ना हो, इससे रिलेटेड था। आपका क्वेश्चन कौन सा वाला कह रहे हो, एक बार देख लेते हैं क्या दिक्कत आ गई है इस सवाल में। इररिलेवेंट हुआ, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर बी है, इररिलेवेंट, रिलेवेंट नहीं होगा, इररिलेवेंट, it is irrelevant, ठीक है, सॉरी it is irrelevant, ठीक है ठीक है ठीक है, no problem no problem, thank you. चलो अब बताइए, ये क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, जरा इसको समझने की कोशिश करिएगा। हाँ वो गलती से हो गया, हेलो हेलो, चलो बताओ। Arrest of an accused is necessary under section one seventy C R P C to forward the accused to the magistrate if the evidence are sufficient, तो उसको फॉरवर्ड करना होता है मैजिस्ट्रेट के पास चार्जशीट फाइल करने पर। तो यहां पे मुझे बताओ, अरेस्ट जो है इसमें कहते हैं कि is necessary, mandatory, तो the statement is correct. हाँ बताइए, स्टेटमेंट is correct और not correct? हाँ, तो यहाँ पे जो है आप सभी को थोड़ा सा समझने की जरूरत है। बहुत सारे लोग, नेहा जी ने सही जवाब दिया है, ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है, ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, मेरी बात ध्यान से सुनो, इसमें थोड़ा सा चेंज आया है और ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। देखो यहाँ पे अरेस्ट ऑफ the accused जो है वो मैंडेटरी नहीं है। कोर्ट ने इसको समझाया है Siddharth versus state of U P, ये केस आप देखोगे जाके, इंपॉर्टेंट केस है, एक बार सुनिएगा। It has rightly been observed on consideration of section one seventy C R P C that it does not impose an obligation on the officer in charge to arrest each and every accused at the time of filing of the charge sheet. We have in fact come across the cases where the accused has cooperated with investigation throughout and yet on the charge sheet being filed, non-bailable warrants have been issued for his production. We are of the view that if the investigation officer does not believe that the accused will abscond or disobey, then he is not required to produce him in custody. तो अभी आपको बस इतना समझना है, एक सौ सत्तर में जो भी बात लिखी हुई है, एविडेंस सफिशिएंट होने पे, चार्जशीट फाइल होने पे उस आगे फॉरवर्ड किया जाएगा अक्यूज्ड को। लेकिन अगर अक्यूज्ड इन्वेस्टिगेशन में पूरा पूरा साथ दे रहा है, उसकी प्रॉपर्टी, उसके भागने का कोई भी गुंजाइश नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में समझाया है कि अरेस्ट करना उसको मैंडेटरी नहीं है, कस्टडी में लेना उसको मैंडेटरी नहीं है, और कस्टडी में ला के उसको प्रोड्यूस करना at the time of filing of chargesheet is a not mandatory. ये बात सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में कही है। ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है, अभी याद कर लोगे इसको। हाँ, सत्येंद्र अंतिल, सिद्धार्थ वर्सेस यू पी, ठीक है, ठीक है, हाँ वेरी गुड। तो भाई अब इसका जजमेंट, इसका आंसर सी है, प्लीज इसको याद रखना, गलत मत करना पेपर में। चलो, which of the ground is necessary to be proved in order to remove a speaker of any legislative assembly? ठीक है, सब लोग याद कर लेना उस चीज को। बताओ, मिसबिहेवियर, मिसबिहेवियर या इनकैपेसिटी? कई लोग मिसबिहेवियर कह रहे हैं, कई लोग इनकैपेसिटी कह रहे हैं। कोई मुझे आर्टिकल नंबर बताएगा क्या? आर्टिकल नंबर बताएगा क्या कोई? कुछ लोग इनकैपेसिटी कह रहे हैं, कुछ लोग मिसबिहेवियर कह रहे हैं। मॉरल टर्पिट्यूड नहीं है, मॉरल टर्पिट्यूड नहीं है। Which of the following ground is necessary to be proved in order to remove a speaker from any legislative incapacity? Moral turpitude, huh? Speaker of <laughs> legislative assembly को रिमूव करने के कोई ग्राउंड दिए ही नहीं गए। स्पीकर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को रिमूव करने के कोई ग्राउंड नहीं दिया हुआ है, प्रोसीजर दिया हुआ है, मेजॉरिटी से रिमूव किया जा सकता है चौरानवे में, लेकिन कोई भी ग्राउंड नहीं दिया हुआ है। क्या कहता है सेक्शन चौरानवे that uh, क्या कहता है, may quit his position, may have his position terminated by the house of people resolution approved by the majority of the house of members at this time, provided that चौदह दिन का नोटिस दिया जाएगा और अगर लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है तो फर्स्ट सेशन को वो हेड करेगा। ठीक है, लेकिन उनका कोई भी ग्राउंड मेंशन, क्या जरूरत है, स्पीकर क्या कर रहा है, तुम उसको क्या मिसबिहेवियर, प्रूव्ड इनकैपेसिटी और बाकी चीजों पे करोगे? काम क्या है उसका? उसका तो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन संभालना है ना। Member of parliament, member of legislative assembly तो है वो। ठीक है, हे राम, हाँ चलो बताओ। What is the name of the first U S spacecraft to land on the moon surface since Apollo nineteen seventy two? नहीं पता होगा, मैं ही बता देता हूं, पेरेग्राइन मिशन वन। ठीक है, चलो, प्रेसिडेंट डेजिग्नेट, for twenty ninth conference, so COP twenty nine? Mukhtar Babayev, कहाँ के हैं ये? अजरबैजान, मिनिस्टर ऑफ इकोलॉजी, इनको बनाया गया है, ठीक है। Where was the fifth edition of Global Ayurveda Festival held in twenty twenty three? अरे वाह, सुल्तान है जबीर, सारे तुक्के मार रहे हैं बाबा। हाँ ठीक है, ये तो बता दो, आयुर्वेदा ग्लोबल फेस्टिवल आयुर्वेदा, मथुरा, वाराणसी, हाँ, त्रिवेंद्रम, तिरुवनंतपुरम, ठीक है। The correct answer is Thiruvananthapuram, ठीक है, तिरुवनंतपुरम याद कर लेना। Glycogen storage disease type two is also called as, यार पढ़ लेना, न्यूज में रही होगी, ठीक है, पॉम्पे डिजीज। आजकल इतनी सारी दिक्कतें आ गई, इतनी सारी बीमारियां, इतना सब बना दिया गया। पहले के टाइम पे इंसान आराम से रहता था, खुश रहता था। आजकल तो हर चीज में कोई नई बीमारी है, हर चीज में ये कम हो गया तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। आदमी का पूरा जीवन इसी में निकल जाता है कि हमें ज़्यादा जीना है। पहले कम से कम आदमी खुश रहता था, ठीक है यार दिक्कत आएगी आएगी, जो सही होगा होगा, नहीं होगा नहीं होगा, खुश तो रहता था। आज तो जरा जरा से बच्चों से लेकर ये कमी है वो कमी, पूरा जीवन सब कुछ बैलेंस ही करने में निकल जाता है। बड़ी खराब बात है भाई, मैं नहीं अग्री करता। Recently which country emerged as the winner of under nineteen Asia Cup twenty twenty three? Ananya ji आपको पता था? Very good. Pompey. Which country emerged as, अच्छा एक बात बताओ, इसका आंसर मैं तभी बताऊंगा जब तुम लोग वीडियो लाइक करोगे। तुम लोग वीडियो भी लाइक नहीं करते हो यार। यहाँ पे मैं कोई प्रमोशन नहीं करता हूँ बैच का, क्या हमारा फाउंडेशन बैच आने वाला है, हमारा योद्धा टू आ सकता है, हमारा ये टेस्ट सीरीज चल रहा है, वो टेस्ट सीरीज चल रहा है। मैं कुछ प्रमोशन नहीं करता हूँ और तुम लोग वीडियो को लाइक और कमेंट भी नहीं करते हो। मैं आऊँ और पंद्रह मिनट इधर उधर की बातें करूँ तब तुम लोग को समझ में आएगा। हाँ देवांश जी कह रहे हैं सर बात सही है, इतनी डिसीजेस की वजह से जी के का सिलेबस भी बढ़ गया है। वो तो है ही है सर। ठीक है, मैं तो स्टार्ट होने में चल रहा है टेस्ट सीरीज सर। हाँ चलो, thank you thank you, अरे thank you. हाँ चलो, the correct answer is Bangladesh. कोई आंसर नहीं दे रहा है, सबका ये हो गया कि चलो बस इतने ही क्वेश्चन थे आज के लिए। The correct answer is Bangladesh. अभी मैं इसको टेलीग्राम पे डाल देता हूँ, वरना फिर मैं भूल जाऊंगा। एक सेकेंड, इसको जो है एडिट कर दिया जाए थोड़ा सा, नहीं तो फिर किसी और को दिक्कत ना आए। चलो मैं बस इसको भेज देता हूँ फिर टेलीग्राम पे। कहाँ चला गया क्वेश्चन वाला?
ठीक है, बाकी लोग जा सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है, बाकी लोग जा सकते हैं। बस मैं इसको फॉरवर्ड कर दूं, ठीक है। ये देखो आ गया है, ठीक है। ये आपका हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन पे आपके जो है the candidate apply well within waiting for closing date, ये क्या है, फाइल रजिस्ट्रेशन, ठीक है। सर ये क्वेश्चन पहले से आंसर दे रहे हैं, मेधावी स्टूडेंट्स हैं, चलो ठीक है, चलो that's all for the day. Link वगैरह शेयर कर दिया गया है। गुड बाय सर, जय हिंद। Sir please rent control act भी डाल दीजिए। हाँ यार कल एक काम करते हैं, कल तो शायद क्लास नहीं होगी, कल सैटरडे है, बट जब भी नेक्स्ट क्लास लेंगे तो रेंट कंट्रोल, कोर्ट फीस, इन्हीं के क्वेश्चंस रखेंगे, सिर्फ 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 माइनर लॉस के क्वेश्चंस रखेंगे, ठीक है। आ, कल या परसों जब भी क्लास लेंगे तब करते हैं, ठीक है। चलो that's all for the day, thank you so much everyone, it was really nice having all of you, bye bye, take care, best of luck for your preparation and जय हिंद।